नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है धवल पादिल और आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल डीपीश लॉग में आज मैं आया हूँ भरुच और यहां से 17 किलो मीटर पर एक प्लेस है जिसका नाम है कबीरवर्ड जो यहां पर बहुत फेमज है जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हो और यहां रेले स्टेशन के बाहर इसका एक पीश्टी बनाया है तो चलो हम पहले कबीरवर्ड चलते हैं अब मैं आया हूँ जाड़ेस पर नेस्नल हाइवे नंबर आंट फे और यहां से हम जाएंगे कबीरवर्ड जाएंगे स्बस्क्राइब अभी मैं सुकलतीर पहुंचा हूँ दोस्तों तो कभी वर जाने के लिए मुझे बोट में जाना पड़ेगा उस किनारे पे कभी वर एक आइलेंड है नर्मरा ना दिखा उसके लिए यहां पर बोट की सुविदा है चालीस रुपे की टिकेट आयेगी तो आपको यहां से लेकर जायेगी और रिटन भी लेकर आयेगी स्याम को तो पहले में टिकेट खड़ी देता हूं फिर बोट में जाके बाकी की डी लेकर बोट बोट में जाके बाकी लेकर जाव कि टो झाल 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 फाइनली मैं कबीरवड पहुच गया हूँ और यह जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हो यह कबीरवड का गेठ है और आप यहीं से बहुत सारे बर्गड के पेड दीख रहे होंगे आपको तो मैं आपको अंदर जाके सारे पेड दिखाता हूँ और उनका महत्वा आपको बताता हूँ झाल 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 यहां पर बहुत सारे बर्गड के पेड है और तीन किलोमेटर के एरिया में ये फेले हुए है पता ही नहीं चलता है कि कौनसा पेर एक है और इंदूसरी से लिंग है तो यहां पर कहा जाता है कि बहुत साल पहले संद कभीर जी यहां पर रहते थे और उनकी वज़े से ही इस प्रिस का नाम रखा गया है कबीर वाल और यह बहुत फेमस है और यहां पर वेकेशन में बहुत लोग फैमिली के साथ यहां पर घुमने आते हैं जब भी भरुच आओगे तो एक बात जरूर यहां पर घुमने आना यहां पर बहुत म अबिर जी का यहां पर मंदीर भी है और मैं आपको भी मंदीर दिखाता हूं तो चलिए पहले मंदीर देख लेते हैं कि अव å पर चुमने मां पर यिर भी मंदीर धायव देख जर प्रिखें हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कि अ झाल बाल जैसे कि आपने देखा दोस्तों बहुत खूबसरत मंदीर बनाया है अंदर से भी बहुत चारी डिजाइन बनाई है पैंटिंग बनाई है और संद कभीर जी का एक मूर्टी भी है अंदर तो आप यहां पे जरूर आईए अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए कोने में सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन होगा उसको टर्ज कर दीजिए और ऐसे ही में आपको फेमस प्लेसिस पर घुमाता रहूंगा तब तक के लिए जय ही जय भारत